Viewers, Fourier series lecture number two. हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था कि Fourier series क्या होती है और क्यों कहाँ पे इस्तेमाल होती है, इसका बेनिफिट क्या है कि ये कॉम्प्लेक्स सिग्नल्स को डिकम्पोज करती है सिंपलर सिग्नल्स में और ये अप्रॉक्सीमेट करती है कोई भी given periodic piece wise continuous function को। जिसका फार्मूला है f of x. F of x जो है वो एक periodicfunction है, तो हम इसमें अज्यूम करते हैं कि हमारा जो एफ ऑफ एक्स है, ठीक है, पीरियोडिक का मतलब है कि उसमें कोई ऐसा नंबर ऐड करें, फिक्स नंबर, जो उस, उसको उसकी वैल्यू में कोई चेंज ना आए। तो ये मेरे पास मैं अज्यूम करता हूँ कि इसका जो बिहेव फंक्शन है वो f of x plus two p is equal to f of x है, मतलब इस फंक्शन का जो पीरियड है वो टू पाई है और एक्स जो है वो इसका मतलब बिलोंग करेगा, मैं इसमें ले रहा हूँ माइनस पी से लेकर पी तक, ठीक है। ये एक इसका सिमेट्रिक इंटरवल लिया जाता है, ये जीरो से टू पी भी हो सकता है और ये क्लोज इंटरवल भी हो सकता है, it doesn't matter. अच्छा, अब हम इस फार्मूले को देखते हैं, summation n from summation from n zero to infinity a n cos of n pi x over p है plus b n times sine of n pi x over p है। इसको हम किस तरह इस्तेमाल करेंगे? पहला ऑब्जर्व ये कीजिए कि जो एन जब जीरो होगा ना तो इसका बिहेवियर थोड़ा डिफरेंट होगा, क्योंकि साइन जब एन की वैल्यू जीरो प्लस करूंगा तो साइन जीरो जीरो होता है, तो वो सेकंड टर्म खत्म हो जाएगी, लेकिन कॉस जो जीरो होता है वो जीरो नहीं होता, वो वन होता है। तो जीरो के लिए ये टर्म्स, ये series जीरो टर्म प्रोड्यूस नहीं करेगी, बल्कि उसमें एक नॉन जीरो नंबर आएगा। तो इसको एक टर्म ओपन कर दें, जब एन जीरो होगा तो ये बनेगा a naught cos of zero और b naught sine of zero, और उसके बाद series को दोबारा कंबाइन कर दें, यानी एन वन से लेकर उसको फिर series की फॉर्म में रहने दें, ए एन और cos of n pi x over में पी और plus b n sine of n pi x over में पी, ठीक है। इसको मैंने इसी फॉर्म में कर दिया। अब चूंकि साइन जीरो जीरो होता है तो ये जो टर्म है साइन जीरो खत्म हो जाएगी, और चूंकि कॉस जीरो वन होता है, इसको फर्दर आप सिंप्लीफाई करें तो मेरे पास इसकी जो फॉर्म बनेगी वो क्या बनेगी, f of x would be equal to f of x would be equal to just a naught हो जाएगा और summation n from one to infinity ये ए एन और cos of n pi x over में पी और फिर b time sine of n pi x over में पी आ जाएगा। ये मेरे पास ए नॉट जो है टर्म बाहर निकल आई है। तो उसका तो अब मेरे पास अब तीन कॉन्स्टेंट्स हो गए हैं, एक ए एन, एक बी एन और मुझे ए नॉट भी फाइंड करना पड़ेगा। अब इनकी वैल्यू कैसे फाइंड की जाएगी, कैसे हम इसकी वैल्यू को फाइंड करेंगे, उसको हम इसको फर्दर एक्सप्लोर करते हैं। हम मैंने इसमें से ए नॉट और ए एन और बी एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। इसके लिए मैं इंटीग्रेशन का टूल इस्तेमाल करूंगा और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है जो कि मैं यूज़ करूँगा और वहाँ से मैं इनकी वैल्यू फाइंड कर लूँगा। पहला मैं काम क्या करता हूँ कि इसको इंटीग्रेट कर देता हूँ बोथ साइड, ठीक है, integrating both sides with respect to x, with respect to x, और इसकी लिमिट लूँगा from, from negative p to positive p, जो मेरे पास इंटरवल की लेंथ है, जिस इंटरवल में मैं इंटरेस्टेड हूँ उसी की मैं उसकी लिमिट ले ली। इसका तो मेरे पास क्या बनेगा, integral from negative p to positive p of the function f of x d x on the left hand side, और on the right hand side जो कि टर्म्स हैं तो मैं इंटीग्रेशन को टर्म बाय टर्म कर सकता हूँ। तो मेरे पास पहला क्या बनेगा, मेरे पास चूंकि ए नॉट है, उस कांस्टेंट है, उसको मैं बाहर रख सकता हूँ, तो माइनस पी से पॉजिटिव पी और जस्ट वन कह लें या डी एक्स कह लें इसका आ जाएगा। सेकंड में आप summation n from one to infinity, क्योंकि ए एन भी कांस्टेंट है, इसमें एक्स नहीं है, आप उसको बाहर शिफ्ट कर सकते हैं। इंटीग्रल का इफेक्ट सिर्फ होगा एक्स वाले फंक्शन में जो कि कॉज है, एन पाई एक्स ओवर में पी डी एक्स, और इसी तरह आप फर्दर जो है series को भी आप स्प्लिट कर सकते हैं, and again from one to infinity ये बी एन आ गया, integral minus p to positive p, और अब आएगा मेरे पास sine of n pi x over में पी टाइम डी एक्स आ गया। लीजिए मैंने पूरी अपनी टर्म को, अपनी पूरी इक्वेशन को जो है वो इंटीग्रेट कर दिया है नेगेटिव पी से लेकर पॉजिटिव पी तक। लेफ्ट वाली टर्म वैसे की वैसे रहेगी, इसमें कोई इफेक्ट नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए ए नॉट वैसे का वैसे आ गया, और ये इंटीग्रल वन की इंटीग्रेशन जो कि एक्स होती है तो ये एक्स आ जाएगा, और इसकी जो लिमिट है अप्लाई जब करेंगे lower limit minus upper limit, तो देखें ये माइनस पी से लेकर पॉजिटिव पी रह जाएगी। अच्छा, अब दूसरी तरफ आ जाए, अब जो सेकंड इसकी टर्म आ रही है, ठीक है, जो उसमें देखिए समीशन और ए एन तो बाहर वैसे का वैसे रहेगा, ठीक है, ये ए एन वैसे रह जाएगा। अब कॉस को इंटीग्रेट करते हैं, हम कॉस को इंटीग्रेट करना जानते हैं, कॉस की इंटीग्रेशन होती है sine, sine of n pi x over में पी आएगा और होल ओवर में एन पाई एक्स ओवर में पी आएगा, और इसको भी आप इंटीग्रेट करेंगे from minus p to positive p. In the same way आप जो इसकी लास्ट टर्म आ रही है उसको भी आप इंटीग्रेट कर दें, समीशन बाहर रहेगी, बी एन बाहर रहेगा, और साइन को इंटीग्रेट करेंगे तो वो आएगा negative cos of n pi x over में पी, और सेम नीचे आएगा एन पाई ओवर में पी। सॉरी ये एक्स नहीं आएगा, ये इधर भी मैंने एक्स लिख चुका हूँ, ये एक्स नाथ नहीं आएगा, ये सिर्फ जो है वो सिर्फ जो है वो मेरे पास एन पाई ओवर पी आएगा, और इसकी जो लिमिट है ऑफकोर्स लिमिट वही रहेगी, माइनस पी से लेकर पॉजिटिव पी बन जाएगी। अच्छा, अब देखते हैं अब आगे क्या करेंगे। पहले आ जाइए लेफ्ट फर्स्ट टर्म के अंदर, आप यहाँ जब लिमिट प्लग करेंगे इस वाले टर्म के अंदर ए नॉट वैसे का वैसे रहेगा, अपर लिमिट पी है और माइनस लोअर लिमिट, तो पी माइनस माइनस पी तो पी प्लस पी बनेगा, देखिए ये टू पी बन जाएगा मेरे पास, तो इसका तो आंसर आ गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ जब प्लग करेंगे आप ये कांस्टेंट है, आप जब अपर लिमिट प्लग करेंगे यहाँ पे x को आपने p plug करना है, याद रखें p जब प्लग करेंगे x, x p आएगा, p से p cut जाएगा, ऊपर आएगा sin n पाई। अब जो sin n पाई होता है, sin of n पाई, क्योंकि n यहाँ पे इंटीजर है, अगर n integer हो तो sin n पाई जीरो होता है, क्योंकि ये फिर sin जीरो हो सकता है जो कि जीरो होता है, sin 1 पाई जो कि जीरो है, sin 2 pi, 3 pi, 4 pi, it will always zero as long as your n is integer. और यहाँ जो कि n series का वेरिएबल है, उसका इंडेक्स है, ऑफ कोर्स ये यहाँ पे इंटीजर ही है। अच्छा, ये इसकी अपर लिमिट भी जीरो बन जाएगी और लोअर पे आप नेगेटिव भी प्लग करेंगे तो ऑफकोर्स वो नेगेटिव एन पाई बनेगा, वो भी जीरो बनेगा। इट मींस ये जो पूरी की पूरी टर्म है जो ब्लू लिखी हुई है, ये सारी की सारी टर्म जो जीरो बन जाएगी। व्हाट अबाउट सेकंड, लास्ट वाली। अब लास्ट में देखिए, जब आप वहां प्लग करेंगे, कॉस को प्लग करेंगे, एक्स जब पी प्लग करेंगे तो यहाँ पे पी ओवर पी है तो पी कट जाएगा, तो एन पाई रह जाएगा, ठीक है। अब ये कॉस एन पाई जीरो नहीं होता, ठीक है। अब वहां पे आपको लिखना पड़ेगा, वहां क्या बनेगा मेरे पास, ये आप जो है summation plus summation n from one to infinity, ये बी एन बाहर आ गया और इसको भी ऊपर ले आइए, ये पी ओवर में एन पाई, बाकी नेगेटिव बाहर ले आइए, ये ऐसे बन गया मेरे पास। अब आप अप्लाई करें इस पे limit, upper limit, upper apply करेंगे, cos of pi n pi रहेगा, because x जब पाई प्लग करेंगे नीचे पाई से कट जाएगा, ठीक है। और उसके बाद minus lower limit cos of दोबारा प्लग करेंगे और ये फिर आएगा एन पाई, नेगेटिव आएगा, लेकिन हम जानते हैं कॉस में नेगेटिव आ जाए, ठीक है, प्रॉपर्टी क्या है, कॉस अगर नेगेटिव थीटा आ जाए, it is cos of theta, तो वो खत्म कर देता है, अब्जॉर्ब कर लेता है, तो इसका हुआ कि वो जस्ट कॉस एन पाई बनेगा। और यहाँ देखिए हमारे पास दोनों की दोनों टर्म क्या बन रही है, जीरो बन रही है। इसका मतलब हुआ कि थर्ड टर्म में भी कुछ नहीं हमारे पास आ रहा, हमारे पास सिर्फ फर्स्ट टर्म बाकी बची है जो कि ए नॉट टू पी है, तो ये two A naught of P है और लेफ्ट पे क्या है, माइनस पी से लेकर P f of x d x. और यहाँ देखिए मेरे पास एक स्टेप और कीजिए, जो ए नॉट की वैल्यू आएगी, you can see that it is one over two P integral minus P to P और f of x d x. आप देखिए मैंने कितने आराम के साथ जो है जस्ट इंटीग्रेशन करते हुए अपने पहला कांस्टेंट जो ए नॉट था उसकी वैल्यू फाइंड कर ली है, ठीक है। इसी प्रोसेस को अब हमने कंटिन्यू करना है और मैंने उसका जो बाकी उसके जो आ रहे हैं अननोन जो कि ए एन है और बी एन है, उसकी मैंने अब वैल्यू फाइंड कर लेनी है, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट को यूज करना है और इसी से मैंने जो है इसकी वैल्यू फाइंड कर लेनी है। जी, इसको सॉल्व करते हैं। नहीं जी, अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको दोबारा से इंटीग्रेट करेंगे, लेकिन अब इंटीग्रेट करने से पहले क्या करना पड़ेगा, मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा कॉस से, कॉस से मल्टीप्लाई करने के बाद थ्रू आउट और फिर इंटीग्रेट करूंगा, यानी मल्टीप्लाइंग विद कॉस एक्स, पहले आपने मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाइंग बाय cos of n. अब यहाँ पे चूंकि एन ऑलरेडी यूज किया तो मैं डिफरेंट ले रहा हूँ नंबर, मैं यहाँ पे एम ले रहा हूँ, तो m पाई एक्स ओवर पी से मल्टीप्लाई करूंगा एंड देन इंटीग्रेटिंग, फिर इंटीग्रेट करूंगा फ्रॉम नेगेटिव पी से लेकर पॉजिटिव पी तक। तो मेरे पास क्या बनेगा, जब पहले मल्टीप्लाई करूंगा cos m pi over x से, तो लेफ्ट पे क्या बनेगा मेरे पास, एफ ऑफ एक्स मल्टीप्लाई होगा ये मेरे पास with cos of m pi x over p, ठीक है, इससे मैंने मल्टीप्लाई किया और फिर मैंने इसको इंटीग्रेट किया माइनस पी से लेकर पॉजिटिव पी डी एक्स, और सेम ये कॉन्सेप्ट मैंने अप्लाई करना है टुवर्ड्स राइट हैंड साइड। तो वहां पे क्या बनेगा मेरे पास, uh, वहां मेरे पास आएगा जी integral minus p to positive p a naught multiply cos of m pi x over में पी, ये डी एक्स आ गया। और फिर उसके बाद आप अलग कर लीजिए समीशन, ठीक है, आप समीशन अलग करें, आप पहला आपका जो बनेगी टर्म वो आपकी आएगी summation n from one to infinity, a n बाहर आ जाएगा और साथ आपका आएगा इंटीग्रल पी नेगेटिव पी से पी, और एक आपका कॉस साथ है और एक आपने मल्टीप्लाई किया तो n pi x over p और साथ cos m pi x over p d x बनेगा, ठीक है। इन द सेम वे जो लास्ट टर्म बनेगी समीशन अलग कर दीजिए एन फ्रॉम वन से इन्फिनिटी और ये बी एन बनेगा और इंटीग्रल माइनस पी से positive p sine of n pi x over p पहले से है और cos of m pi x over p आपने मल्टीप्लाई किया इंटू डी एक्स आ गया। ये मेरे पास सिचुएशन आ गई। अब यहां मैं देखना कि मेरे पास क्या बनता है। Left side will stay as it is, right side पे देखिए पहले में आपके पास जो है जो पहला इसका आ रहा है कांस्टेंट, पहली जिसकी टर्म आ रही है इसकी ये पहली टर्म। अभी हमने देखा था कॉस को जब मैंने इंटीग्रेट किया था तो ये जीरो बन गई थी, क्योंकि आप जब प्लग करेंगे अपर लिमिट सिमेट्रिक इंटरवल है, it will give you zero. इसके जीरो आने की और रीजन भी है, आप देखिए कॉस इवन फंक्शन है, ये भी अब थोड़ा देख लें, कॉस इवन फंक्शन है। इवन फंक्शन क्या होते हैं, ऐसे फंक्शन जिसके अंदर आप नेगेटिव रिप्लेस करें तो वो सेम रिटर्न आ जाए, यानी f of negative x is equal to f of x जो होता है ये इवन फंक्शन होता है, ठीक है। इवन फंक्शन की प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर ग्राफ ड्रॉ करेंगे ना, ये बिल्कुल वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल यानी रिफ्लेक्सिस होते हैं। ये मैं एक ड्रॉ कर रहा हूँ, ये वाई एक्स स्क्वायर में ड्रॉ किया, ऑफकोर्स ये भी इवन फंक्शन होता है। तो अगर इसका इंटरवल भी बिल्कुल सिमेट्रिकल है, नेगेटिव पी से लेकर सेम डिस्टेंस पॉजिटिव पी तक है, जितना ये एक्स एक्सिस के नेक्स्ट साइड पे है उतना पॉजिटिव साइड पे है, ठीक है। और ये इवन फंक्शन है तो इसमें क्या होता है मेरे पास, इसका आपका जो एरिया ये जिसका अचीव करता है लेफ्ट साइड पे, सेम वही एरिया ये अचीव करता है राइट साइड पे। और यहाँ पे हम इसको कर सकते हैं कि ये ज़ीरो बजाय नेगेटिव पी से पॉजिटिव पी तक हम इसको ज़ीरो से लेकर पी तक करके यानी एक साइड को आप यूज़ कर लें ज़ीरो से पी और उसको ट्वाइस कर सकते हैं, तो वो आपके पास वो इंटीग्रल कन्वर्ट हो सकता है। और अगर ये इवन फंक्शन है, इवन के लिए क्या होता है कि ये एफ ऑफ नेगेटिव एक्स लें तो नेगेटिव बाहर आके एफ ऑफ एक्स बन जाता है। इसके लिए अगर आप लेंगे तो इवन फंक्शन होते हैं जो फंक्शन ओरिजिन के अबाउट रिफ्लेक्टिव होते हैं, बिल्कुल इनका बिहेवियर जो है ना वो ओरिजिन से एक जैसा होता है। और अगर इनका बिल्कुल सेम इंटरवल हो माइनस पी से लेकर पॉजिटिव पी, यानी ये एरिया बिल्कुल उतना ही हो जितना ये एरिया है, लेकिन जो कि एक अप, अप साइड पे है तो वो पॉजिटिव होगा, एक डाउन पे है तो नेगेटिव बनेगा, जब उसको ऐड करेंगे वो कट के ज़ीरो आ जाएगा। तो ये आप इसकी प्रॉपर्टी भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे फंक्शन जो इवन और ऑड हैं तो उसके लिए हमें आसानी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको वैसे पीछे वाले भी मैंने ये यूज़ कर सकता था, लेकिन मैंने आपको डायरेक्ट करवा दिया। सेम उसी आर्गुमेंट यूज़ कीजिए, फर्स्ट आपका इंटीग्रल जीरो बन जाएगा। What about second integral? Second integral जो थर्ड इंटीग्रल है इसको यूज़ करने के लिए आपको एक छोटा सा एक लॉ देखना होगा। हमारे पास बड़ा फेमस जो है वो इंटीग्रेशन के आ, कुछ फार्मूले होते हैं, वो फार्मूले हम यूज़ करेंगे और उसको हम अभी सॉल्व कर लेंगे। फार्मूला क्या है, मैं फार्मूला लिख रहा हूँ यहाँ पे। जो फार्मूला है जी मेरे पास, अगर मेरे पास इंटीग्रल है जी माइनस पाई से लेकर पॉजिटिव पाई और कोई साइन ऑफ एन एक्स है और into sine of m x है, ठीक है, डी एक्स है, तो इसका जो आंसर आएगा वो डिपेंड करता है एन और एम की वैल्यू पे। अगर एन और एम सेम फंक्शन है या एन और एम डिफरेंट इंटीजर है, ठीक है, अगर एन और एम बिल्कुल सेम है उस केस में इसका आंसर पाई आएगा, और अगर एन और एम डिफरेंट फंक्शन है तो उस केस में इसका वैल्यू जो है वो जीरो बनेगी। इसी तरह दूसरा क्या है, इसमें दोनों साइन की बजाय दोनों कॉस आ जाए, सेम रूल माइनस पाई से लेकर पाई है, सिमेट्रिक इंटरवल है, अब कॉस है एन एक्स है और कॉस ऑफ एम एक्स है डी एक्स है, आप इसको इंडिकेट करेंगे, सेम इसका रिजल्ट आएगा। अगर वो एन और एम सेम नंबर आ गए तो फिर इसका आंसर पाई आएगा, और अगर एन और एम डिफरेंट है तो फिर इसका रिजल्ट जीरो आ जाएगा। और तीसरा रिजल्ट ये है कि जब ये एक साइन आएगा और एक कॉस आएगा उस केस में क्या होगा, ठीक है। तीसरे केस में मैं कलर चेंज कर देता हूं, तीसरे केस में माइनस पाई से लेकर पाई एक हमारे पास साइन है साइन एन एक्स और एक कोसाइन है cosine m x d x, ये हर दफा जीरो आएगा फॉर ऑल एन और एम, चाहे वो सेम है चाहे वो डिफरेंट है, बोथ केसेस में इसका रिजल्ट ऑलवेज जीरो आएगा। तो ये आप चेक कर सकते हैं कोई भी फंक्शन लेकर एन और एम के लेकर वैल्यूज, या इवन आप इसको इन जनरल इंटीग्रेट कर सकते हैं, आपको यूज करना पड़ेगा प्रोडक्ट से सम टू डिफरेंस का फार्मूला इंटीग्रेट करेंगे, ये दो तीन स्टेप में आप प्रूव कर सकते हैं कि ये रिजल्ट होल्ड करते हैं। इस रिजल्ट को यूज करते हुए आप देखिए हम क्या करेंगे कि हमारे पास जो ब्लू वाली कर्व बनती है, ये जो टर्म बनती है, इसमें देखिए दोनों कॉज हैं, ठीक है, दोनों कॉज हैं। और अब इसका जो वैल्यू है वो इस बात पे डिपेंड कर रही है कि n और m आपस में डिफरेंट हैं कि नहीं है। अच्छा, ये आप कैसे डिसाइड करेंगे? याद रखिए जो n है ये वेरिएबल है इस series का, इंडेक्स है ये, इसकी वैल्यू वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, सो ऑन, इसकी वैल्यू वन से ऑनवर्ड जा रही है। लेकिन जो m मैंने लिया है वो फिक्स नंबर है, वो एक नंबर कोई कहीं फिक्स कर लें वो उसकी वैल्यू वहीं फिक्स हो सकती है। अच्छा, मैं अब ये रेस कर रहा हूँ और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ उसकी वैल्यू क्या आएगी। फर्स्ट टर्म हमारी जीरो आ चुकी है, ठीक है, याद रखिए मैं अभी इसको भी रेस कर रहा हूँ। फर्स्ट टर्म हमारी जीरो आ चुकी है, मैं ब्लू वाली कर्व देख रहा हूँ। ब्लू वाली कर्व को आपने देखना है, ये असल में एक टर्म नहीं है, इसके पीछे series लगी हुई है और ये n की वैल्यू वन से लेकर ऑनवर्ड जा रही है। तो मेरे पास इसका मतलब हुआ कि जो n अगर मैं वन रखूंगा, जो ब्लू वाली टर्म बनेगी वो अगर n one होगा तो ये पहले बाहर a one आएगा, ये माइनस पी से पॉजिटिव पी आएगा, ये कॉस ऑफ n की वैल्यू वन करेंगे तो पाई एक्स ओवर में पी आएगा और कॉस ऑफ m m रहेगा, m x over p d x बनेगा। उसके बाद n की वैल्यू टू रखेंगे तो अब a to बाहर आएगा, integral same from minus p to positive p, cos of, क्योंकि n एक पाई है तो n की वैल्यू टू बन गई तो two pi x over p है और into cos of m pi x over p है इंटू डी एक्स है, और ये चलता जाएगा थ्री के लिए, फोर के लिए। देखें n की वैल्यू चेंज वन है, कहीं टू है, इस चेंज आती जाएगी, लेकिन m हमारा फिक्स है। इस पूरी इन्फिनिट टर्म्स के अंदर एक वक्त ऐसा आएगा जब ये जो m है इसकी वैल्यू इस n से कंसाइज हो जाएगी, मिल जाएगी। Let's suppose करें m की वैल्यू फाइव फिक्स करता हूं, तो आप जब चलते हैं पहले में भी वन आई पे टू आई पे थ्री फाइव पे आकर ऑफकोर्स इनकी वैल्यू सेम आ जानी है, उसके बाद फिर डिफरेंट आएंगे। आप m की वैल्यू हंड्रेड कर लेंगे, इस पूरी टर्म्स के अंदर एक टर्म ऐसी जरूर आएगी जहां पे मेरे पास m और n की वैल्यू सेम आ जाएंगी। मैं अज्यूम करता हूं वो टर्म ये बन रही है माइनस पी से पॉजिटिव पी, और यहाँ पे कॉस ऑफ m, इधर भी m करता हूँ n pi x over p आएगा, और साथ यहाँ पर भी cos of m pi x over p d x आएगा, और उसके बाद फिर तमाम वैल्यू डिफरेंट आएंगी। अच्छा, अब देखिए, अब मैं जो मैं रिजल्ट लिखा मैंने भी आपने अभी मैं जो रेस कर दिया उस रिजल्ट में क्या था कि अगर इसका आंसर m और n अगर सेम आते हैं तो फिर उसका आंसर है जी p, सॉरी पाई था वहां पे, अपर लिमिट थी, ठीक है, और जीरो आएगा अगर m और n वहां पे डिफरेंट है। वहां मैंने ये लिखा था इंटीग्रल माइनस पाई से लेकर positive pi cos of n pi और कॉस ऑफ एम पाई, ठीक है, डी एक्स। तो अब देखिए पहले वाले केस में आ जाए जो उसकी फर्स्ट टर्म बनती है, यहाँ पे m और है और यहाँ पे वन है क्योंकि डिफरेंट है, ये टर्म क्या बन गई, जीरो बन गई। सेकंड टर्म में देखिए m n डिफरेंट है, ये टर्म बन गई जीरो बन गई, सो ऑन, अनलेस कि आप इस टर्म तक पहुंच जाएंगे जो एक ही टर्म उसके अंदर होगी जहां पे क्या होगा कि उसकी वैल्यूज जो है वो सेम आ गई। उस केस में क्या बनेगा, यहाँ आंसर पाई था, पाई क्या था उसकी अपर लिमिट उस सिमेट्रिक इंटरवल की, तो यहाँ पे अपर लिमिट क्या है, पी है, इसका तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, पी बन जाएगा।
इस पूरी इन्फिनिट टर्म्स के अंदर सिर्फ एक ऐसी टर्म आएगी जहां पे इंटीग्रल की वैल्यू p बनेगी और बाकी तमाम के लिए इसकी वैल्यू जीरो बन जानी। अब हम इसको समराइज कर देंगे, हमें हमें इतना लंबा लिखने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ उसके अंदर वही टर्म लिखूंगा जिसका आंसर आ गया है p, बाकी तमाम चूंकि जीरो बन गई हैं तो ख़त्म हो जाएंगे। इसका मतलब हुआ कि पहली जो मेरे पास थी ना, इसके अंदर जो पहली टर्म आई है ये जीरो आई है, और जो दूसरी टर्म आ रही है उसके अंदर सिर्फ एक नंबर बचा है मेरे पास, वो है p। और जब p होगा तो उसमें ये बाहर a n भी बचेगा, क्योंकि ये a n की आखिर जब वो p बना तो बाहर वो ये भी रहेगा बाकी। और ये इसकी वैल्यू मैंने क्या फिक्स की थी, मैं वहाँ पर गौर करें, वहाँ पर मैंने m कह दिया था, तो ये मेरे पास क्या बनेगा उस केस में a m time p रह जाएगा। ये बन गई ब्लू वाली। अब आ जाए ग्रीन वाली लास्ट टर्म के अंदर, सेम हैपन्स there, जो कि अब यह साइन है और कोसाइन है, साइन और कोसाइन, अच्छा अच्छा यहाँ पे सेम नहीं बना, ये साइन और कोसाइन है। अगर साइन और कोसाइन हो तो एम एन की हर वैल्यू के लिए जीरो बनती, चाहे वो डिफरेंट है या सेम है, इट में ये हर दफा जीरो प्रोड्यूस करेगी। इसका मतलब हुआ कि यहाँ मेरे पास अब क्या रह गई है, राइट साइड पे सिर्फ ए एम पी रह गया और लेफ्ट साइड पे ये टर्म रह गई है। सिंप्लीफाई करेंगे यहाँ पे तो जो ए एम की वैल्यू आएगी वो one over P integral minus P से positive P f of x cos of m pi x over P d x आ गया। ठीक है, ये मेरे पास आ गई उसकी दूसरी वैल्यू है, मैं इसको बॉक्स बना रहा हूं। ठीक हो गया, ये आ गई मेरे पास। तो अब मेरे पास आखिरी काम क्या रह गया है, आखिरी काम रह गया आखिरी कांस्टेंट फाइंड करना। सेम इसी आर्गुमेंट को यूज करूंगा, सेम आर्गुमेंट करूंगा। अब मैंने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है मैंने अब साइन से, बजाय कि मैं अब मल्टीप्लाई करूं कॉस से, अब मैं sine of m x pi over two से मल्टीप्लाई करूंगा और फिर इंटीग्रेट करूंगा उसको माइनस पी से लेकर पॉजिटिव पी। जिस समय मैंने प्रोसेस पहले रिपीट किया सेम वही करूंगा। और इसमें क्या बनेगा आप देख सकते हैं, ऊपर मैं अगर शो करूं इसी रेड वाली कर्व को देखिए, हर, हर एक टर्म को sine n m by x over P से मल्टीप्लाई करूंगा और इंटीग्रेट करूंगा। तो यहां देखिए पहला क्या बचेगा मेरे पास, माइनस पी से पॉजिटिव पी, ये ए नॉट है, और साथ आएगा sine of m pi x over P d x. और फिर मेरे पास क्या बनेगा, दूसरी टर्म बनेगी मेरे पास आ जाएगी summation n from one to infinity, और यहाँ मेरे पास ए एन है और इंटीग्रल माइनस पी से पॉजिटिव पी, और यहाँ पे already cos n pi x over P है और मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ sine of m pi x over P d x. और जो लास्ट टर्म मेरी बन जाएगी वो क्या आएगी मेरे पास, उसके अंदर उसमें आएगा n starting from one to infinity और बी एन और इंटीग्रल माइनस पी से पॉजिटिव पी, और वहां मेरे पास already sine n pi x over P मौजूद है और मैंने मल्टीप्लाई किया है sine of m pi x over P d x से। अब फिर वही आर्गूमेंट पहले वाले यूज़ करूंगा। यहाँ देखिए मेरे पास क्या बनेगा, लेफ्ट साइड वैसे के वैसे रहेगी, ये जो ब्लैक वाली फर्स्ट टर्म है ये भी जीरो बन जाएगी, ठीक है, sine even for all function है वो वैसे ही जीरो कर देता है उसको। जो सेकंड वाली टर्म आ रही है, ब्लू वाली टर्म आ रही है, यहाँ पे देखिए अब दोनों एक साइन है एक कोसाइन है, साइन कोसाइन आ जाए तो उसकी हर वैल्यू के लिए हम जीरो बन जाती है। और लास्ट में आ जाइए वही आर्गूमेंट, इसको ओपन करेंगे b one b two b one, n different है, एन की वैल्यू वन से एन तक, वन से इन्फिनिटी जाएगी, एम मेरे पास फिक्स है, इसे एक्सपेंड करूंगा, एक मौका बस ऐसा आएगा जहां पे ये सेम कर जाएंगे, और उसके लिए आप एम ले लें, सपोज करें उसमें एम आता है तो बी एम बी एम के लिए उसका वही रिजल्ट आएगा, जब वो एम एन सेम बन जाएंगे तो अपर इसकी जो लिमिट है पी, इसका आंसर पी बनेगा और बाकी तमाम के लिए जीरो बन जाएगा। और यहाँ आप सिंप्लीफाई करें तो मेरे पास जो बी एम की वैल्यू आ रही है one over p integral minus p से positive p f of x और sine of m x p over जो है वो sorry m x pi over p, ये एम एक्स उधर मैं m x pi over p d x, ये इसकी देखिए आंसर इसका आ जाएगा। ये मेरे पास आखिरी जो है वो कांस्टेंट भी निकल आया है, ठीक है। यहाँ पर भी ये पाई यहाँ था, ओवर में पी था, ठीक है। अच्छा अब देखिए, अब ये मेरे पास क्या आ गए हैं, तीनों की तीनों टर्म निकल आई हैं। ये बी एम के लिए है, हम इसका वेरिएबल जो है वो अपनी मुनासबत से इसको भी एन में शिफ्ट कर लेंगे ताकि हमारे पास आसानी रहे उसको याद रखने में। अब देखिए, अब मैं सारा समराइज कर रहा हूँ। अब इसका मतलब हुआ कि मेरे पास अगर फंक्शन एफ ऑफ एक्स है, ठीक है, periodicfunction है, तो उसकी जो Fourier Series थी वो मैंने लिखी थी वो ए नॉट थी, और समीशन एन वन से लेकर इन्फिनिटी पहले ए एन था और cos of n pi x over में पी था और प्लस बी एन था, और यहाँ पे था मेरे पास sine of n pi x over में जो वो पी है, ये बन गई series थी। और यहाँ पे जो ए नॉट की वैल्यू आई थी मेरे पास वो अब फिर मैं निकाल चुका हूँ, one over two p integral minus p से पॉजिटिव पी, और यहाँ पे फंक्शन डी एक्स है, और जो दूसरी वैल्यू आई थी ए एन की, जो ए एन थी वैल्यू वो वन ओवर पी था, माइनस पी से लेकर पॉजिटिव पी, फंक्शन के साथ मैंने मल्टीप्लाई किया था कॉज वाले को, तो कॉज ऑफ एन मैंने वहाँ पे एम लिखा था, लेकिन चूंकि हम इंडेक्स चेंज कर सकते हैं मैंने इसको एन के फॉर्म में ले लिया है। और लास्ट मेरे पास आई है बी एन की value one over p integral minus p से पॉजिटिव पी, फिर एफ ऑफ एक्स फंक्शन है, और साथ आ गया sine of n pi x over में पी डी एक्स, ठीक है। ये मेरे पास आ गई है इन तमाम की वैल्यू। अब इनमें सिमेट्रिकल देखिए, तमाम की लिमिट माइनस पी से पॉजिटिव पी है, ए एन और बी एन के लिए आपके पास फंक्शन के साथ आपने मल्टीप्लाई करना है कॉस को। जो मेरे पास ए एन की वैल्यू है, ये देखो ए एन में साथ इधर भी कॉस है, तो उसका जो फार्मूला है ए एन का उधर भी आपने उसी cos n pi x over p से मल्टीप्लाई करना है। जो बी एन की वैल्यू है उसमें जो कि यहाँ साथ साइन लिखा हुआ तो उसके फार्मूले के अंदर भी क्या आएगा, एफ एस के साथ साइन ही मौजूद होगा। अच्छा, अब ए नॉट में क्या है कि यहाँ पे वन ओवर पी नहीं है, वन ओवर टू पी है, इधर वन ओवर पी है, यहाँ वन ओवर पी है, यहाँ वन ओवर टू पी है। कुछ ऑथर ये करते हैं कि वन ओवर टू है वो यहाँ लिखने की बजाय उसे क्या करते हैं, उसको इधर ही ओवर में टू कर देते हैं कि ए नॉट ओवर टू कर देते हैं, और उस केस में इधर क्या करेंगे, इसको वन ओवर पी कर देंगे ताकि ये सिमेट्री बनी रहे कि सारे के सारे फार्मूले के साथ वन ओवर पी है। तो हम भी यही काम करेंगे, हम पहले जब ए नॉट लिखने की बजाय ए नॉट ओवर टू लिखा करेंगे और ए नॉट का जो फार्मूला है उसके अंदर हम as for a n and b n हम वहां पर भी ए वन ओवर पी लिखा करेंगे। तो ये अब आकर एट द एंड क्या बन गई है, मेरे पास बन गया है फार्मूला, जिसकी हेल्प से मैं क्या कर करूंगा कि जो भी मेरे पास फंक्शन गिवन होगा उसको मैं जो है उसकी Fourier Series find करूंगा। ठीक है, आप देखें बड़ी डिटेल से मैंने आपको समझा दिया है कॉन्सेप्ट। थोड़ा सा आमतौर पर बुक में यहाँ से वो स्टार्ट करते हैं कि ये Fourier Series है, ये इसका फार्मूला है, ये ए एन की वैल्यू है, ए एन की वैल्यू, बी एन की वैल्यू। वो एक्सप्लेन नहीं करते हैं कि ए एन का कैसे डिसाइड किया कि ए एन का ये आंसर आएगा या बी एन का ये कैसे आंसर आएगा, या ए नॉट को क्यों हमने जो है वो वन ओवर पी लिया है, और यहाँ ऊपर भी हमने series के अंदर ए नॉट ओवर टू क्यों लिखा हुआ है, या हमने ए नॉट का ही ए एन लग किया है, बी नॉट के लिए बी नॉट कहाँ गया है, बी नॉट जीरो बन जाता है क्योंकि साइन जब एन जीरो प्लग करते हैं वो खत्म हो जाता है, और कॉस के लिए जो कि वन रहता है तो वो फिर ए नॉट बाकी बचता है। तो मैंने सारी रीजंस क्लियर की हैं। अब जाकर हमारे पास क्या है, एक फार्मूला बन चुका हुआ है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में छोटा सा कॉन्सेप्ट पहले पढ़ेंगे, पीरियोडिकली एक्सटेंड क्या होता है, और फिर हम उसका एक एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। Thank you very much.